आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है इस नए वीडियो में। आज बात करेंगे yes bank के बारे में और लेके आए हैं आपके लिए अंदर की खबर। बहुत बड़ी खबर का खुलासा हुआ है आज के बजट के प्री बजट। अगर हम बात करें इकोनॉमिक सर्वे के बारे में, उसकी पूरी विश्लेषण करेंगे और आरबीआई का क्या रोल रहा है इसमें, उसके बारे में भी समीक्षा की जाएगी। आइए चलकर अगर हम फंडामेंटली बात करें, yes bank ने एक बहुत अच्छी रिकवरी दिखाई है अपने रिजल्ट्स में। पिछले तीन क्वार्टर में जहां पर लॉस मेकिंग यूनिट से उसने प्रॉफिट मेकिंग यूनिट बनाया है, तो उस हिसाब से और पर अभी यहां पर उनकी एसेट क्वालिटीज थोड़ी अच्छी नहीं है। ग्रॉस एनपीए करीब करीब यहां पर देखें तो 15.8% के आसपास है। Please consult your financial adviser before investing in trading. अब अगर हम बात करें कि एसेट एक्यूआर क्या होता है, एसेट क्वालिटी रिव्यू, ये एक पीरियोडिक रिव्यू होता है जो आरबीआई और साथ में ऑडिटर मिलकर इसको करते हैं। तो एज पर इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 के हिसाब से yes bank और लक्ष्मी विलास बैंक दोनों के इवेंट शो कि RBI audit fails to catch evergreening. यहां पर देखिए, जो इतना हमेशा ग्रीन ग्रीन रहता है उसमें भी थोड़ा आपको डाउट होना चाहिए। जैसे कहते हैं दूर के ढोल सुहाने होते हैं, वैसे ही आरबीआई में अगर सब कुछ हमेशा ग्रीन ग्रीन दिखाई दे रहा हो ऑडिट की रिपोर्ट में, तो वहां पर थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम होना चाहिए। आपको पता ही होगा 2015 में गवर्नर थे आरबीआई के रघुराम राजन जी, उन्होंने to dip up NPA, dig up NPA from the bank balance sheet. तो एसेट क्वालिटी रिव्यू किया गया था, इनिशिएटेड किया था उनके अंडर में, पर वो सारा का सारा काम सही तरह से नहीं कर पाया और इसी चीज का जो बड़े लोग हैं उन्होंने बहुत फायदा उठाया। राणा कपूर जी की बात करें तो बहुत माहिर थे अपने खेल में, yes bank के फाउंडर थे, उन्होंने इस चीज को समझा और इस तरह से उन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग की और यहां से जो पैसा निकाल के बाहर भेजा है फर्जी कंपनी बनाकर। ये एक फोर्थ लार्जेस्ट प्राइवेट लेंडर था उस टाइम पर कंपनी का, पर उसके बाद में इसकी इमेज बहुत खराब हो गई थी। लोग बाग अपना पैसा निकालने के लिए लाइन लगाकर रात रात भर खड़े रहे थे। Highly critical of audit done by Reserve Bank of India, saying event at Yes Bank and Lakshmi Vilas Bank show that the central bank did not spot evergreening carried out in way other than formal restructuring. तो ये एक बहुत बड़ा खुलासा है इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंगली जो आज बात हुई है। The recent event at Yes Bank and Lakshmi Vilas Bank corporate that asset quality review AQR जो किया जाता है did not capture this challenges. Evergreen refer practice where bank give new loans to pay off the old one to help borrow escape the NPA. होता क्या है एनपीए, क्या है? नॉन परफॉर्मिंग एसेट। अगर आपने कहीं लोन लिया है और आप उसको वापस नहीं, इंटरेस्ट पे नहीं कर रहे हैं और उसका प्रिंसिपल पे नहीं कर रहे हैं, तो वो सर्टेन पीरियड के बाद में एनपीए बन जाता है। पर यहाँ पर किया क्या उन्होंने? उन्होंने उस बैंक को नए लोन की तरह से दिखाना शुरू कर दिया ताकि ये एसेट एनपीए ना बने और इसलिए लोन तो लोन बनता जा रहा है, फ़ीस बढ़ती जा रही है, पर वहाँ पर एनपीए को छुपाया जा रहा था। तो ये practice widely prevalent, it is not in line of the good spirit of the corporate governance. Corporate governance के लिए अच्छी बात नहीं है, बट ये बहुत सारी चीज लोग इसको यूज करते हैं। Assumption that the private bank should have been able to raise the required capital after the cleanup, survey ने कहा है रेगुलेटर गोज अगेंस्ट आरबीआई। तो यहाँ पर आरबीआई को भी कुछ इसमें अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी। अगर इतना बड़ा काला चिट्ठा चल रहा है तो आरबीआई ये नहीं कह सकता कि हमें नहीं पता था इसके बारे में और यहाँ क्या हुआ ये हमारी कोई ज़िम्मेदारी नहीं है, क्योंकि जो ऑडिट होता है उसमें आरबीआई की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, ऑडिटर्स आरबीआई की तरफ से जाते हैं। तो देखिए, the increase in their reported NPA should have been in the initial year of the AQR. ये समझने की वाली बात है, जब AQR किया जाता है तो सबसे पहले साल में ही आपको सारे ये क्वालिटी इश्यूज के बारे में पता होना चाहिए। यहाँ पर इकोनॉमी सर्वे ने कहा our analyst clearly show that most of the non performing loan were lent and restructured during the forbearable phase, hence RBI audit missed some several cases for evergreening by. तो ये कई बार रिपीटेडली किया गया है, ऐसा नहीं कि पहली बार ही हुआ है, और उसके चलते हुए ये सारी की सारी खबरें यहाँ से अब आगे पता लगेगा कि कैसे इन बैंक को इस तरह के एनपीए के खिलवाड़ करने से बचाया जा सके। तो actual bad loan in the bank, ये इसको हाइड करते हैं इस तरह से, nudge them by making adequate provision to avoid at a later shock. तो ये एक नॉर्मल प्रैक्टिस है। देखिए जैसे बैंकिंग सिस्टम का ये जो बैड लोन्स है वो करीब 2 लाख करोड़ से 3 लाख करोड़ तक हो गए 2015 से 16 तक, और उसके बाद में अराउंड 8 लाख करोड़ to 9 lakh crore in the period of 4 to 5 years. तो ये हर 4-5 साल में 3 से 4 गुना बढ़ जाते हैं। Bank were foreseen to identify stress signal at early stage and take precautionary measure. तो आपको ये एनपीए और ये सारे स्ट्रेस एसेट जल्दी बताने होते हैं, पर इसमें क्या हुआ कि वो स्ट्रेस एसेट उन्हें पता है कि स्ट्रेस एसेट है, पर उन्होंने उनको एनपीए डिक्लेयर नहीं किया, बल्कि उनको नया लोन बनाकर बताया कि लोन की हमारी रेवेन्यू बढ़ती जा रही है। तो ये एक ऑडिटिंग प्रैक्टिस है जो स्टॉप होनी चाहिए हमारे हिसाब से। The Yes Bank collapse under the weight of fraud and mismanagement in March 2020। फिर उसके बाद में RBI was forced to prepare bail out, और उसके साथ में क्या हुआ यहाँ पर State Bank of India, ICICI bank, HDFC bank, ये सबने मिलकर इसको संभाला। स्टेट बैंक का सबसे ज्यादा स्टेक अभी भी है यहाँ पर। सेम केस हो रहा है लक्ष्मी विलास बैंक में जो ईयर एंड की तरफ से चल रहा था। अब ये क्यों फुलफिल नहीं हो पा रहे हैं AQR की रीजन उसका यह है कि यहाँ पर अंडर एस्टिमेट किया जाता है extent of the bad loan, और ये चीज जो ऑडिटर है इनको भी थोड़ा सा पता होता है क्या हो रहा है, पर वो थोड़ा सा नजरअंदाज कर देते हैं इन सबको। इससे प्रॉब्लम क्या होती है, आप और हम जैसे लोग जो रिटेल निवेशक हैं उनका शेयर प्राइस कम होता है, और साथ ही साथ में आप और हम जैसे लोगों ने जिन्होंने पैसा जमा किया हुआ है वो हम फिर पैसा भी नहीं निकाल पाते हैं, फिर उसकी रेस्ट्रिक्शन आने लगती है कि इतना ही पैसा निकाल पाओगे। तो ये एक प्रॉब्लम है जो हमारे हिसाब से आगे आने वाले समय में सेंट्रल अथॉरिटीज को इंप्रूव करनी है। A massive surge in loan loss provision also occurred FII 2018, a year after AQR was supposed to be make bank balance sheet healthier. तो ये यहाँ पर प्रॉब्लम ये नहीं कि उसी साल हो गया, पर ये कई साल तक चलता रहा, इसकी वजह से ये ज्यादा दिक्कत हुई है। इसी तरह से पंजाब नेशनल बैंक ने एडिशनल प्रोविजन बना के रखा है 18,000 करोड़ का, और यहाँ पर 2017 में 15,000 करोड़ के आसपास का। तो ये एक अच्छी प्रैक्टिस नहीं है, बट ये हर बैंक में चलती रहती है। ये चीज आपको जरा समझाने वाली बात है इस पर्टिकुलर वीडियो के रेफरेंस में। दूसरी बात अगर हम बात करें यहाँ पर फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स कैसे लग रहे हैं, प्रशांत कुमार जी जब से बागडोर संभाली है उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है, जितनी तारीफ की जाए उतना कम है। एचडीएफसी बैंक के साथ उनके प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं, इंश्योरेंस प्रोडक्ट, आईसीआईसीआई, एसबीआई सबके साथ में इन्होंने टाई अप किया हुआ है, और साथ ही साथ में उन्होंने प्रॉमिस भी किया है कि दो क्वार्टर के अंदर जो जीएनपीए है वो सिंगल डिजिट में लेके आएँगे। अभी 17.8 से 15.8 कर दिया है, आगे आने वाले समय में और उसको फर्दर इंप्रूव करेंगे। दो क्वार्टर का टाइम चाहिए। दोस्तों चैनल का फाइव बाय फाइव रूल हमेशा ध्यान रखना। अब अगर हम बात करें टेक्निकल्स की इसके लिए, yes bank के लिए, तो देखिए सबसे पहले अगर हम यहाँ पर देखें आज अच्छा बाउंस बैक हुआ है, इसमें लग रहा है किसी तरह से पंद्रह रुपए का बहुत अच्छा सपोर्ट है, जहाँ से उसने दो बार कंटिन्यूअसली ऊपर बाउंस किया है, और ये पंद्रह रुपए अस्सी पैसे के लिए एक बुलिश कैंडल कह सकते हैं, इसने बुलिश कैंडल फॉर्म कर दिया है। तो अब से फिर से ये यहाँ पर लग रहा है कि पंद्रह रुपए के आसपास इसका एक अच्छा डिमांड जोन है। हमने अपने चैनल पर बताया था कि पंद्रह रुपए से लेकर तेरह रुपए के बीच में आप इसको अक्यूमुलेट कर सकते हैं। अब देखिए वापस बुलिंजर बैंड के अंदर आ गया है। आज एक्चुअली बैंकिंग सेक्टर भी रिलेटिवली अच्छा था, तो बुलिंजर बैंड के अंदर आना एक सही इंडिकेशन है। आरएसआई को देखें तो आरएसआई इसका 24-25 के आसपास हो गया था, अभी यहाँ से आरएसआई करीब 35 के आसपास आ गया, तो अच्छा बाउंस बैक कह सकते हैं यहाँ से आरएसआई के लेवल्स में भी। और यही चीज अगर एलिगेटर इंडिकेटर के बेसिस पर देखें तो एलिगेटर इंडिकेटर ने क्लियर कट सेल सिग्नल दिया, जब तक ये अब सत्रह रुपए को क्रॉस नहीं करेगा तब तक इसका सेल सिग्नल मेंटेन रहेगा। तो जैसा हमने बताया दोस्तों, आप चाहें तो इसको तेरह और पंद्रह के रेंज में keep on accumulating, long term के लिए एक बहुत बढ़िया ग्रोथ स्टोरी है।
अभी यहाँ पर बाय और सेलर की थोड़ी जद्दोजहद और चलेगी और मंडे को क्योंकि बजट पे काफी इंपैक्ट है तो उसका देखा जाएगा कि आगे इंफ्रास्ट्रक्चर और अदर सेक्टर्स में कैसे स्पेंडिंग करने का प्लान है गवर्नमेंट का, उसके हिसाब से बैंक्स को अच्छा फायदा मिल सकता है। हमारा व्यू बुलिश है yes bank में और हमारा टारगेट 170 के आसपास है। यहां पर आप चाहें तो बाय कीजिए और होल्ड करके रखिए। सॉरी, हमारा टारगेट इसका 170 के लिए क्षमा चाहते हैं, 170 फ्यूचर रिटेल का टारगेट है। हमारा टारगेट यहाँ पर पचास रुपए का है आने वाले ढाई से तीन साल के अंदर yes bank के लिए। बहुत क्षमा चाहते हैं इसके लिए। तो आपको रिकमेंडेशन है, आप राइट लेवल पर बाय कीजिए और इसको होल्ड करके रखिए। दोस्तों, अगर आप स्टॉक मार्केट में लर्निंग करना चाहते हैं और साथ ही साथ में आप डे ट्रेडिंग की बारीकियों को समझना चाहते हैं और वहां से पैसा कर, अर्न करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको चीजों को बहुत बारीकी से समझना होगा। इसके लिए हमने कोर्स डिजाइन किया है, अगर आप चाहें तो उस कोर्स को हमारे साथ ज्वाइन कर सकते हैं। आठ हजार रुपए की फीस है। इसमें हम आपको मेल भी बताते हैं, Bhavna Dhir number seven at the rate Gmail dot com. आप जनवरी मंथ का डिस्काउंट ले सकते हैं। जय हिंद, जय भारत। आपके लिए चार वीडियो प्रश्न है। Bye guys.